Hello friends, welcome back to your channel knowledge of stock market. दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में पढ़ा, आज की इस वीडियो हम बात करने वाले हैं हैमर की, कि हम हैमर कैंडल जो पैटर्न है उसके थ्रू कैसे ट्रेड ले सकते हैं, उसके टाइप्स कितने होते हैं, उसकी साइकोलॉजी क्या है। तो चलो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों जैसा कि हम आ गए हैं अपने स्लाइड शो पे, प्रेजेंटेशन पे, तो यहाँ पर हम आप क्या बात करने वाले हैं, how to work bullish hammer, types of bullish hammer and how to trade with bullish hammer. ये तीनों टॉपिक आपके यहाँ पे कवर होने वाले हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला पैटर्न है जो हमारा, वो है कुछ इस टाइप का। दोस्तों हैमर जब भी बनता है, आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो उसकी विक होती है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो विक होती है, ये जो इसकी विक है यहाँ पर, ये विक जो है ये बॉडी के डबल साइज की होती है। ये बॉडी है पूरी ग्रीन कलर की और ये विक है। तो विक का साइज कम से कम बॉडी का डबल या उससे ज़्यादा हो तो और अच्छी बात है, होना चाहिए, तभी हम हमारा हैमर पैटर्न काम करता है। और जो BULLISH HAMMER है उसको हमेशा अप साइड की ओर ट्रेड लेने के लिए हम यूज़ करते हैं। तो चलिए मैं आगे बढ़ता हूँ और बताता हूँ आपको आगे की चीज़ें। सबसे पहले हम ये इरेज कर देते हैं। तो चलिए दोस्तों, क्या होता है जब भी कैंडल फॉर्मेशन होता है तो सबसे पहले इसका ये ओपन प्राइस होता है, उसके बाद फिर सेल सेलर्स यहाँ पर एक्टिवेट हो जाते हैं। ठीक है, वो प्राइस को ओपन होते ही नीचे लेके जाते हैं, वहाँ पर वो एक लो बनाता है, वहाँ पर दोबारा बायर्स एक्टिवेट होते हैं। ठीक है, वो प्राइस को ऊपर लेके जाते हैं कुछ इस तरीके से, फिर वहाँ अपना क्लोज कर देते हैं और हाई कर देते हैं। ठीक है, यहाँ पर इसका क्लोज और हाई प्राइस बन जाता है, मतलब जहाँ क्लोज हुई वही उसका हाई हो गया, वहाँ से नीचे नहीं आया। अब ये कैंडल्स किसी भी टाइम फ्रेम पे आपको इंटरडे करना है, पंद्रह मिनट में बन सकती है, स्विंग करना है one hours one hundred one day, जहाँ भी बनती है उस तरीके से काम करती है। तो कुछ इस तरीके से कैंडल फॉर्मेशन होता है और फिर हमारी जो मेन कैंडल होती है इस तरीके से बन जाती है। ये कैंडल 99.9% पावरफुल होती है बाय साइड ट्रेड लेने के लिए। अब इसके पीछे की साइकोलॉजी तो आपको समझ में आ गई कि कैसे काम करती है, ओपन होती है कहाँ जाती है, फिर कहाँ पर बायर्स एक्टिवेट होते हैं। मतलब यहाँ पर आप देखोगे जो ये ग्रीन पार्ट्स हैं ज़्यादा है, ठीक है, मतलब बायर्स ज़्यादा हैं, तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं कि कैंडल अप साइड की ओर बनी है तो हमें यहाँ पे अप ट्रेड मिलेगा। अब इसको हम लाइव मार्केट में अप्लाई करते हैं।
तो दोस्तों जैसे कि मेरे पास ये निफ्टी फिफ्टी का चार्ट है जो कि ग्यारह नवंबर प्रेजेंट टाइम का ही है, ठीक है। वहाँ से स्क्रीनशॉट लेके आपको बता रहा हूँ यहाँ पे पैटर्न कहाँ पे बना है। आप देख सकते हो ये येलो कलर का जो मार्क है, हाईलाइट है, यहाँ पर एक एग्जैक्ट BULLISH HAMMER बना है, ठीक है। आप देख सकते हैं कितना बेहतरीन बना है। इसके पहले भी यहाँ पर भी बना है, बट यहाँ पर क्या फॉल्ट है, जो उसका बॉडी का साइज़ है वो उसकी विक की साइज़ का आधा, मतलब फुल भी नहीं है, एक गुना भी नहीं, दो गुना तो छोड़ो, तो वहाँ पर ये चीज़ अप्लाई ही नहीं हुई। तो कहाँ अप्लाई हुई, यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर डाउन साइड ट्रेंड चला, ये ट्रेंड था डाउन, उसके बाद फिर ये कैंडल अपनाया हुआ। यहाँ पे आपको ट्रेड कैसे लेना है, आपको ट्रेड लेना है इस कैंडल के हाई पर अपना एंट्री पॉइंट रखना है, स्टॉप लॉस रखना है बिग के नीचे, एक दो पॉइंट नीचे जैसा आपको उस टाइम ट्रेड चल रही हो। और दोस्तों हर बार बोलता हूँ क्वांटिटी उतनी ही बाय करो जितना आप स्टॉप लॉस ले सको, मतलब जितना आप लॉस झेल सको, क्योंकि कोई भी स्ट्रेटजी, कोई पैटर्न एकदम हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं होता, आपको जरूरी नहीं हमेशा प्रॉफिट बना के दे, इसलिए स्टॉप लॉस स्टिक रखिए। तो एंट्री पॉइंट आपको पता चल गया, स्टॉप लॉस कहाँ पे रखना है ये पता चल गया। उसके बाद फिर अपना टारगेट बुक, फर्स्ट टारगेट यहाँ, दूसरे दिन तक होल्ड करते हो second target, then third target, third target, इस तरीके से आपको आगे बुक करते हुए आगे चले जाना है। तो आपका ये पहला पैटर्न हो गया हैमर का, BULLISH HAMMER पहला टाइप। अगला टाइप कैसा होता है उसके बारे में हम जानते हैं। अगला पैटर्न होता है कुछ इस तरीके का। अब आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि बॉडी है, नीचे एक बड़ी सी विक है, ऊपर भी एक विक है। अब इसकी साइकोलॉजी क्या होती है, ये होता है इस तरीके से, प्राइस ओपन हुआ इस जगह, उसके बाद सेलर्स एक्टिव हुए, वो प्राइस को इस तरीके से नीचे लेके गए, यहाँ पर उन्होंने अपना लो प्राइस बनाया, देन बायर्स एक्टिवेट हुए, उसके बाद वो प्राइस को इस तरीके से ऊपर लेके गए, ठीक है। यहाँ पर उन्होंने अपना हाई प्राइस बनाया, बट दोबारा से यहाँ सेलर्स आ गए और उसको थोड़ा सा नीचे लेके आ गए और नीचे ला के क्लोज़ किया। इस तरीके से एक टाइम में पाँच मिनट पंद्रह मिनट जितने भी हो उस टाइम में ये कैंडल क्लोज हो गई। फाइनल, फाइनल यहाँ पर क्या निकला रिजल्ट हमारा, ये इस तरीके कैंडल, ये नाइन्टी परसेंट पावरफुल होती। क्यों? क्योंकि एक माइनस पॉइंट यहाँ पर ये कि सेलर्स हाई तक, हाई पे जाने के बाद सेलर्स फिर से आ गए नीचे और थोड़ा सा नीचे लेके आए प्राइस को, बट लेके तो आए, इसलिए नाइन्टी परसेंट पावरफुल होती है। ट्रेड इसमें भी सक्सेसफुल होता है हमारा, अच्छी ट्रेड मिलती है। आपको लाइव एग्जांपल दिखाता हूँ मैं। दोबारा से हम आ गए निफ्टी फिफ्टी के चार्ट पर। यहाँ पर आप देखोगे इस जगह पे एक अच्छा खासा डाउन ट्रेंड चलने के बाद यहाँ पर एक देखो आप कितना अच्छा हैमर बना हुआ है पैटर्न, जिसकी छोटी सी विक भी है। अगर मैं जूम करके बताऊँ आपको तो आप देख सकते हो एक छोटी सी विक भी है यहाँ पर इसकी, और नीचे बड़ी विक है जो बॉडी के डबल तिबल पार्ट है। तो यहाँ पर आपको सिंपली एंट्री अपनी कहाँ रखनी है, इस पॉइंट पर। स्टॉप लॉस अपना हमेशा विक के नीचे रखना चाहिए। उसके बाद अपना वन इस टू वन का प्रॉफिट बुक करते हुए आगे बढ़ते जाना चाहिए।
तो इस तरीके से ये कैंडल काम करती है। अगला पैटर्न BULLISH HAMMER टाइप का ही, यहाँ पर अगले जो पिछले जो पैटर्न दो मैंने आपको बताए थे वो ग्रीन थे, यहाँ पर रेड बनता है। ये भी एक हैमर है बुलिश का, बट इसकी साइकोलॉजी अलग है। ये काम कैसे होती है, यहाँ पर प्राइस ओपन हुआ सबसे हाई पर, वहीं ओपन हुआ, वहाँ से सेलर्स एक्टिवेट हुए, प्राइस को नीचे लाना स्टार्ट किया उन्होंने और फिर उसके बाद लो बनाया अपना। लो बनाने के बाद यहाँ पर दोबारा से बायर्स एक्टिवेट हुए, उन्होंने प्राइस को ऊपर ले जाना स्टार्ट किया, बट क्या हुआ, क्लोज प्राइस उन्होंने अपना नीचे ही दिया, मतलब ज़्यादा वायर्स यहाँ पर नहीं आ पाए। वायर्स एक्टिवेट तो हुए पर ज़्यादा नहीं हुए। प्लस पॉइंट यहाँ पर ये होता है हमारा कि ओपन होते हुए नीचे आई बट बायर दोबारा आए और प्राइस को ऊपर ले गए, तो इसलिए भी ये एक बुलिश सिग्नल होता है, बट इतना परफेक्ट नहीं होता। फाइनल रिजल्ट हमारा क्या बनता है, कुछ इस टाइप का मिलता है। ये सिर्फ 80% पावरफुल होता है क्योंकि यहाँ पर सेलर्स ज़्यादा हैं, बायर्स आए तो सही, कोशिश तो की उन्होंने उन्हें ऊपर ले जाने की, बट फिर भी सेलर्स तो ज़्यादा है ना। लाइव एग्जाम्पल में हम देखेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इस पोजीशन पर कितना अच्छा ये पैटर्न बना है, ठीक है। बॉडी साइज़ विक का डबल तिबल है, विक साइज़ बॉडी का डबल तिबल है। डाउन साइड मार्केट चल रहा था, आप यहाँ पे देख सकते हो ये मार्केट डाउन साइड चल रहा था। और उसके बाद जब यहाँ पर एक और क्या प्लस पॉइंट मिला, गैप डाउन ओपनिंग हुई, मतलब सेलर्स आए फिर वहाँ पर ये कैंडल बनी। तो आपको यहाँ पर एक और प्लस पॉइंट देखने, मतलब जब लाइव मार्केट आप करोगे तो हर चीज़ देखनी पड़ती है। यहाँ तो मैं हैमर का सिर्फ एग्जाम्पल बता रहा हूँ, ठीक है, मतलब हैमर की वीडियो बता रहा हूँ तो वहाँ पर हैमर का एग्जाम्पल बता रहा हूँ। हर चीज़ यहाँ पर प्लस पॉइंट है, गैप डाउन था, खुला था और फिर से वायर्स आ गए। यहाँ पर करना क्या था आपको, सिंपली एंट्री पॉइंट कैंडल के ऊपर, स्टॉप लॉस हमेशा विक के नीचे, उस कैंडल के विक के नीचे, और टारगेट वन इस टू वन का बुक करते हुए आप अच्छा खासा टारगेट रख सकते हैं। ये हो गया थर्ड पॉइंट जो कि रेड कलर बनता है। अगला है पैटर्न, ये भी रेड कलर का, बट इसमें भी सेकंड वाले पैटर्न की तरह ये फोर्थ पैटर्न है। इसमें भी अप साइड में, मतलब इस एरिया में भी आपको विक दिख रही है और नीचे ही विक दिख रही है। अब इसकी साइकोलॉजी समझ लो आप, काम कैसे करती है। ओपन हुआ यहाँ पे प्राइस, सेलर्स एक्टिवेट हुए, प्राइस को नीचे ले जाते हुए, उसके बाद उन्होंने अपना यहाँ पर क्या बनाया, लो प्राइस। फिर यहाँ पर बायर्स एक्टिवेट हो गए, वो प्राइस को ले गए ऊपर, कहाँ तक, यहाँ तक ले गए। बट क्या हुआ, दोबारा से सेलर्स आ गए, यहाँ तक ले गए, उन्होंने हाई बनाया बायर्स ने, बट दोबारा से सेलर्स आ गए और प्राइस को फिर से नीचे लेके आ गए और यहाँ पर क्लोज प्राइस अपना दिया, कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पर हमें बायर्स की गिनती ज़्यादा दिख रही है, राइट, सॉरी सेलर्स की ज़्यादा दिख रही है, तो इसलिए थोड़ा ये सेवेंटी परसेंट पावरफुल होता है, क्योंकि यहाँ पर सेलर्स ओपन होते सेलर्स आए, प्राइस को नीचे लेके गए, फिर बायर्स आए, ऊपर हाई बनाया, बट दोबारा सेलर हावी हो गए और टाइम के ख़त्म होते होते क्लोज किया नेगेटिव में कैंडल को। तो ये है बुलिश सिग्नल, पर सेवेंटी परसेंट ही एक्यूरेट होता है। इसमें आपको करना क्या है, लाइव चार्ट में आपको दिखाऊं मैं, कुछ इस तरीके से इसका रिजल्ट फाइनल बनता है। लाइव चार्ट में आपको क्या करना है, जैसा कि आप देख रहे हो डाउन ट्रेंड, जितने भी BULLISH HAMMER पैटर्न है हमेशा डाउन ट्रेंड पे लेने चाहिए, ठीक है, वहाँ पर ज़्यादा एक्यूरेसी होती है उनकी। यहाँ पर देखो आप कितना अच्छा ये पैटर्न बनाया और फिर आपको अच्छा खासा प्रॉफिट बुक कराया। यहाँ पर भी आप देखोगे यहाँ पर पैटर्न बना है बट फेल हो गया, आपको सिर्फ वन इस टू वन भी प्रॉफिट नहीं दे पाया, वो फेल हो गया। इसीलिए बोलते हैं स्टॉप लॉस हमेशा अपना एकदम स्टिक रखना चाहिए, ताकि आपको लॉस भी हो तो आप उतना हो जितना झेल सके। ये ट्रेड आपकी लॉस हुई तो पर ये वाली ट्रेड आपको देखो कितना अच्छा प्रॉफिट देगी सेकेंड डे में। यहाँ पर आपको क्या करना था, सिंपली एंट्री पॉइंट कैंडल के ऊपर, स्टॉप लॉस अपना विक के नीचे, कैंडल के विक के नीचे, उसके बाद फिर टारगेट बुक करते हुए आप आगे बढ़ सकते थे। ये हो गए हमारे चारों पॉइंट, चारों पैटर्न्स, चारों टाइप्स BULLISH HAMMER के कंप्लीट। एक और चीज़ बता देता हूँ आपको, साइडवेज मार्केट में, साइडवेज मार्केट में भी ये पैटर्न्स बनते हैं, पर यहाँ पर स्कैल्पिंग होगी। ये सारे जो पैटर्न बताए मैंने आपको पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे बताए हैं, पंद्रह मिनट की कैंडल ऑन रही सब में। तो ये जो साइडवेज मार्केट यहाँ पर ही बनते हैं, बट ये, ये जो होता है फिफ्टी फिफ्टी वाला केस होता है। यहाँ पर आप देखोगे प्रॉफिट्स बुक हुए हैं आपको इन पैटर्न्स के थ्रू, पर उतने नहीं हुए, मतलब स्कैल्पिंग है फिफ्टी फिफ्टी कैसे। यहाँ पर भी अगर साइडवेज मार्केट में भी इन कैंडल्स के थ्रू आप ट्रेड करते हैं तो अपना सिंपली एंट्री पॉइंट रखिए, स्टॉप लॉस रख लिए, एंट्री पॉइंट स्टॉप लॉस और टारगेट सिर्फ वन इस टू वन के यहाँ पे रखिए। जैसे बाकी चीज़ों में आपको सेकंड टारगेट थर्ड टारगेट बताया, बट यहाँ पे टारगेट वन इस टू वन ही होना चाहिए। वन इस टू वन हुआ आप निकल जाओ उस ट्रेड से, क्योंकि वो दोबारा से आपको ज़्यादा टारगेट नहीं देगा। और कब यूज़ करना है ये वाली स्ट्रेटेजी साइडवेज मार्केट में। तो आई होप दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके जरूर बताइएगा वीडियो कैसा लगा। और हमारे channel knowledge of stock market को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, इस सब्सक्राइब के बटन को जरूर दबाइएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। तब तक प्रॉफिटेबल बने रहिए और अपना ख्याल रखिए।